हाovbernट्स आज मेरे करावई हूं बहुत ही टेस्टी चवतफी भिंड़े की सब्ची देज़ी एकiven दो टतरिकिन मानिए तो प्लीज वीडियो को लाइक चाहिएगा और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देचेगा फ्रेंट्स चलिए फटाफट रेसीपी को मैं शुरू करती हूँ तो फ्रेंट्स सबसे पहले हम लेंगे यहां पर भिंडी तो यहां अब मैं लें भिंडी भिंडी को हम पहले अच्छे तरीके से कट करेंगे यहां पर मैंने भिंडी को अच्छे तरीके से क्लीन करके रख लिया था तो चलिए अब भिंडी को हम इस तरीके से बीच से कट करेंगे दो भागों में आप इस तरीके से भिंडी को कट कर लिजे फ्रेंट्स यहां पो माने सारे बिंटी काट करके रख लें हैं तो फ्रेंड्स , अभ हम पभरते हैं . गास प्लेश पर गडवा यहां प। फिटो पिण्च जीरा फ्रेंड्स यहां पर मैं डाल तुरetics यहां अगिस जीरा एक पिंच में डाल दिया जीरा अब यहीं प्राटरियों में लेसन लेसन को बने अच्छे तरीक से ग्रेट कर दिया था और दोने चीज़े भूनने के बाद हम यहीं बढ़ा लेंगे प्याज बारी खटा हुआ प्याज डाट रिफ्रेंट्स यहां प्याज का कर चेंज पाद हमें अच्छे तरीकी से बूने लेंगे जब प्याज का कर चेंज हो है जो हमने भिंडी काड रख की है भिंडी को हम इसी कढ़ाई में डाल देंगी अब दोनों अच्छे तरीके से हम पक्रिएंगे देख सकते हैं भी अच्छे तरीके से पक्रिएंगे आप क्या करेंगे कुछ मसार्य याड़ी कर देंगे तो फ्रेंड सफी पहले में आप डालों स्वात करूसार नमक एक पींच हल्दी पाउडर अब यहाँ पर डालों मुगी में कश्मीरी लाल मिर्श पाउडर और इसे अच्छे तरीके से हम चला देंगे अब करी 6-7 मिट क्लेए से हम अच्छे तरीके से पकाएंगे तो भींटी है बहुत जल्दी है पक जाती है तो यहीं पर एक डामाटर काट के मैंने लंबे-लंड़ पीसे में मैं डाल दिया एक बिंडी में ही अब इसे अच्छे सम पकाएंगे करीब 5-6 मिलेट के लिए चलिए इसे मैं कवर कर देती हूं फ्रेंस तो फ्रेंस मेरा बेबी भी बहुत परिशान करता है और मुझे रेस्पी बनानी होती है तो यहाँ पर मेरा बेबी को लगी है प्यास चलिए मैं फटा फट बेबी को पिला देती हूं पानी साथ में रेस्पी बनाना होता है और साथ में बच्चे को बसमालना होता है तो दोनों साथ में ही मैं लेकर चलती हूं तो यह लिजी बने बच्चे को पानी पिला दिया आपके और मुझे भी प्यास लगे थी तो मैं भी थोड़ा पानी पी लेती हूँ मेरा बेबी बहुत ज़्यादा शरार दी है तो बहुत परिशान करता है चलिए बच्चे को सम्वालटे सम्वालते में इसी रेस्पी बनकर तैयर हो चुके तो चलिए चेक कर लेते हैं डिरीदे के फिंस हमारी भ Soup Carnies तेस्टी और यमी डिलेशिस बनकर बिल्कुल तयार है उपर से डाल देंगे हरा धनिया और इसे अच्छे तरिक सब मिक्स कर लेंगे ते हमारे चैटपटी सी भंडी बिल्कुल बनकर तयार है अब गर्मा गर्म पराथे से किये या चपाती और इसे आप साफ किजिए सभी को बहुत ही जादा पसन आएगा यह भिंडी चलिए इसे अब निकालते हैं फटा फट प्रेट में यहां पर मैं प्रेट में साफ कर रहे हूँ दे लिजे हमारे मस्त वाले भिंडी बनकर तयार है फ्रेंट्स अगर आपको रेसिपी अच्छी लग्यों तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देजेगा तो फ्रेंट्स यहां पर मैंने पराथे रख लिए और भिंडी की सबजी और इसे अधर कि की बिंडी सभी को बहुत ज्याद Press मैं खाकर چेक करते लों की कैसी बनाडियों है मैं बहुत ज्रेंड़ंर ने हैं घर के सब्सक्राइब कर देंगें ह। लिजुन tha कर दो बनाड़े हैं घर कर दो एक स्वाडन कि अधा को